आदुनिक्ता के दोर में दीबुमी के नाम से बिक्यात हिमाचल की उपरिक शेतर मानवीता को शर्म शार करने लगा है और महात्मा गांधी चिक्स्ता सिवा परिषर कहने लावारस मरीजों को अड़ा बनता जा रहा है एक वर्स के बितर इस चिक्स्ता सिवा परशर में दस ंदिक मरीज ऐसे दाखि़ हो हैं जिनका कोई तीमडार नहीं लोग मरीजों को या तो परिसर में छोड़ जाते हैं या फिर 108 सेवा के माद्यम से चिकस्ताले बेजा जाता है इस तरह के अधिकतर मरीज चिकस्ताले में ही दम तोड़ जाते हैं अब भी खनेरी से चिकस्ताले में दो मरीज आसे हैं जिनका कोई सहारा ने एक मरीज करीव आट माँ से खनेरी चिकस्ता सेवा परशर में है 220 वाले खनेरी चिकस्ता सेवा परशर को भी ऐसे मरीज़ों के कारण सेवाओं में बाद़ाएं आ रहे हैं चिकस्ता सेवा परशर के प्रमवंदकों का कहना है कि बे दवाएं और उपचार कर सकते हैं लेकिन बीना तिमारदार के रैफर करना हो यह मरीज के अन्य सेवा संबब नहीं हो पाता है हालांकि कुछ जन्ज सेवी ऐसे मरीजuciones की राद दिन सेवा में लगे हैं लेकिन समीति संसादनों के भी आगे कुछ नहीं कर पाते हैं चिकिस्ता सेवा परिशर के मेडिकल सूप्रीडेंट डॉक्टर एन के महता का कहना है कि उन्हें यहां का परवाद संभाले 6 मा हुए हैं इस दौरान 7-8 मरीज ऐसे आए हैं जिनके साथ तीमारदार नहीं होता है हम उन्हें मरीजों को दाखिल तो कर लेते हैं मरीज को दवाएं उपचार और बोजन का तो बेबंदवस्त करते हैं लेकिन मरीज को अन्य सेवाएं या फिर्रेफर की सूरत में दिक्कत आ रही है उन्हें लोगों से अपिल की है कि मरीजों को ऐसे ना छोड़ें आखिर बे परिवार का ही हिस्सा है पबन कुमात समय सेवी ने बताया कि एक वर्ष के बीदे दस मरीज लावारिस आये हैं किसी को 108 एमिलिस में लाया जाता है तो किसी को चिक्सता सिवा परिशर लोग छोड़ जाते हैं ऐसे मरीजों को अंदर बाहर यानी टौलेट लाने ले जाने वाला नहीं होता जहां तक हो सके तो ऐसे मरीजों की सेवा बे कर रहे हैं उन्होंने लोगों से अपिल की है कि इस तरह अपने मुज़र्गों को ना छोड़ें जिस माने दूद पिला कर बढ़ा किया है या जिस बाप में अंगली पकड़ कर चलना सिखाया है उन्हें अब लावारी चुने शरम की बात है ऐसे में मानवीता की हदें पार ना करें हिमाचल प्रदेश के जिला पिलासपुर में बिशो पिख्याद शक्तिपीट शिरी नैना देवी में गत्रा तेजबरसात और भूस खलन के कारण नैना देवी के संपर्क मार्ग पूरी तरह से बंद हो चुके हैं नैना देवी को जोडने बाले तीनों ही मार्ग बंद हैं नैना देवी भाकड़ा नंगल डैम नैना देवी कीरतपूर साहिप और नैना देवी अननदपूर साहिप मार्ग भूस कलन के कारण बंद हैं माता के दश्णों के लिए आए सेंकडों शधालू बापसी के लिए फंजे हुए हैं। लेकिन फिर भी कई बाइक सवार शधालू अपनी जान जोके में डाल कर सड़क पार कर रहे हैं। चड़कों पर यातायात बहाल करने में लोक निर्मार्ण विभाग के अधिकारी मौके पर डटे हुए हैं। हलांके लोक निर्मार्ण विभाग सुबह से तिनात है और रास्ते खोलने का प्रयास चारी है। लोक निर्मान विभाग के अधिकालियों को कहना है कि फिलहाल सबसे पहले शिरी नैना देवी अनन्दपुर साहिब मार्क का यादायाद बहाल करने की कोशिश की जा रही है ताकि शद्धालू को अनन्दपुर साहिब होकर भी जाजा सके। दो राष्ट्री राजमार्क बादित हुए महीं जिला में शिक्षन संसानों में छुट्टी न दिये जाने के चलते छात्र भीगते हुए किसी तरह घरों से तो निकल गए हैं लेकिन अभिबापकों को यही डर सता रहा है कि बे सुकुशल स्कूल पहुंचे भी है या नहीं ह हमेपर में सुबा शुरू हुई बारिष के कारण स्कूल के चात्रों को दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है तो वही अभिबापकों को भी परिशानी उठानी पड़ी देज बारिष के कारण सडकों पर पानी ही पानी हो गया और नालियों ने नाले का रूप धारण कर भारी बारिश के चलते हीमुडा कलोनी के नाले में बाड़ आ गई जिसके चलते कई लोग घरों दुकानों और रास्ते में फस गई हैं बाड़ के कारण सडकों पर पारी बह रहा है और लोग घर से बाहर पाउं तक नहीं रख पा रहे हैं अपने बच्चों को स्कुल छोड़ कर बापस घर लोट रहे हमुडा निवासी ने बताया कि नाले ने कुछ ही समय में बिक्राल रूप ले लिया है जिसकारण बे नाले के इस पार रुप गया है और घर नहीं पहुँच पा रहा है बही पानी का तेज बहाब होने के करण गा भार नहीं कर पा रही है गाड़ी में बैठे ड्राइवर ने बताया कि नाले में पानी होने के चलते गाड़ी में ही बैठ कर इंतिजार करना पड़ रहा है परदेश में हो रहे ही मुस्लाधार बारिश का कहर अब विलासपुर में भी देखने को मिल रहा है जबकि रास्ट्रिय राजमार्क चंडिकर्ड मनाली मनिकर्ड भी भारी भूसकलन से बंद है सैंक्रो गाडियां और परेटक और लोकल लोग भी भूसकलन से परिशान है प्राप जानकारी के अनुसार रास्ट्रिय राजमार्क चंडिकर्ड मनाली मनिकर्ड कई जगा से भारी भूसकलन के करण बंद है मोगे पर जैसी भी मशीने तेनाथ है और मलवा हटाने का कारे चल रहा है एक ट्रक पर एक प्रिक्ष कीर गया है जिसके कारण गाडियों की आबजा ही बंद कर दी गई है जिसकी बज़े से गाड़ियों की लंबी करतारें लगी हुई है और परेटन और स्थानी लोग भी परिशान हो रहे है